बहुत ही खूबसूरत, क्योंकि इस बार, अ, वाकई में मुझे ज़्यादा वक्त मिला, लोगों को जानने पहचानने का ज़्यादा वक्त मिला और मुझे भी, अम, ऑडियंस के दिल तक पहुंचने का ज़्यादा वक्त मिला। तो इसीलिए, इसीलिए मैं बहुत ज़्यादा, अ, ग्रेटफुल फील कर रही हूँ, हैप्पी फील कर रही हूँ, थैंकफुल फील कर रही हूँ। और जो अधूरी सी कहानी रह गई थी ना, वो भी कहीं ना कहीं लगता है कि, अ, ऑलमोस्ट पूरी हुई है इस बार। अ, मैं यही एक्सपीरियंस करके आई हूँ कि actually nobody is genuine और nobody is absolutely true in that house. कहीं ना कहीं हर कोई फेक कर रहे हैं और हर कोई कैमरा के लिए चीज़ें कर रहे हैं। अ, फिर भी अगर मैं कहूँ तो, अ, I feel Priyanka and Shiv are, uh, good hearted, uh, people. Abdu, uh, is also a very beautiful hearted person. और जो बिल्कुल, uh, शायद, uh, फेक नहीं है वो है mc stan. मैं यही कहना चाहूँगी कि, अ, अर्चना किसी की नहीं हो सकती और अर्चना पे, अ, कभी विश्वास नहीं करना। अ, पर अदरवाइज़ अगर आप बिना विश्वास किए और बिना दिल लगाए, अ, उसके साथ टाइम पास कर सकते हो, then she is a perfect entertainer. उसके साथ बैठो, बातें करो, पर दिल लगाना च-, नहीं चाहिए, क्योंकि, अ, उसने कुछ कुछ चीज़ें में मुझे बोलने लगी तो मुझे लगा कि उसको मेरे तरफ से भी एक्सपेक्टेशन हो रही है, मतलब वो मुझे एज अ दोस्त काउंट कर रही है। और उसने भी बोला उसकी तो, अ, मतलब वो अगर मुझे डांटती भी है तो मुझे क्यूट लगती है, गाली भी क्यूट लगती है। तो, अ, आ, मुझे लगता है कि इसमें मेरी भी गलती ये थी कि मैं बहुत जल्दी, अ, अ, I got emotional in it. शायद मुझे थोड़ा और वक्त देना चाहिए था तो मैं इतना हर्ट नहीं होती। एक्चुअली मैंने, मैं बहुत अच्छा फील कर रही थी जब आंटी ने मुझे हग किया और मुझे विश्वास ही नहीं हो रहा था कि आंटी ने मुझे टीना समझ के हग किया, क्योंकि वो हग में, अ, कहीं ना कहीं मैं आंटी को मम्मी के साथ रिलेट कर पाती हूँ क्योंकि ये दोनों फ्रेंड्स हैं, अ, तो, अ, मुझे वो मम्मी वाली फीलिंग आई। बट जब बाद में पता चला कि, अ, टीना, उम, समझ के उन्होंने मुझे हग किया, अ, तो भी ठीक है, क्योंकि, अ, आप, मतलब मुझे हक तो मिला, वो ममता तो, अ, मिली। अम, सो इट वाज ब्यूटीफुल। अगर आप वो देखेंगे तो वो, अ, शालीन और टीना के कॉन्टेक्स्ट में था। और दूसरी बात, उस टाइम पे हमारा काफ़ी ज़्यादा मनमुटाव चल रहा था, <clears throat> काफ़ी ज़्यादा, अ, डिस्टेंस था हमारे बीच में और हम एक दूसरे को नापसंद करते हैं, वो पहले भी लोगों को पता था, अ, शो से, मतलब बिग बॉस से पहले भी, और उधर बहुत एविडेंट था। इनफैक्ट टीना ने भी मेरे बारे में बहुत चीज़ें पीठ पीछे बोली है, अ, घर में। तो आंटी का नहीं पसंद आना वो चीज़ मैं बिल्कुल समझती हूँ, क्योंकि अपने हमारे माँ बाप, अ, जब देखते हैं, अ, अपने, अ, बच्चों को टीवी पे, तो वो दिल लगा के देखते हैं, तो उनके तरफ से बुरा फील करना, I absolutely understand that, I am very sorry about that कि आपको मैंने हर्ट किया है। बट आंटी कुछ कुछ चीज़ें ऐसे घर के अंदर होता है जब इंसानों के बीच में झगड़ा, दो इंसान के बीच में झगड़ा होता है, वो इतना ख़राब हो जाते हैं कि आप ना चाहते हुए भी शायद कुछ चीज़ें बोल बोल देते हो। uh, तो मुझे लगता है uh, उस सिचुएशन में मैं अगर वो चीज़ नहीं भी बोलती तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। It was not necessary, I would say it was not necessary. But हाँ, uh, अगर आपको बुरा लगा then I am definitely sorry for that and जायज़ है कि आपको बुरा लगे। मैं बिल्कुल uh, इस बात के लिए सवाल जवाब के लिए तैयार हूँ क्योंकि uh, मैं जब कुछ बोलती हूँ तो मुझे पता है, क्योंकि मैं अपने दिल से कभी झूठ नहीं बोल सकती हूँ, मैं अपने आप से कभी झूठ नहीं बोल सकती हूँ। uh, तो मैं कुछ बोलती हूँ तो मुझे पता है uh, वो चीज़ और मैं जानती हूँ मैं क्या बोल रही हूँ और क्यों बोल रही हूँ। uh, पर मैं इतना ही कहना चाहूँगी कि घर के अंदर, बिग बॉस घर के अंदर बहुत समय में बहुत चीज़ें होती है, बहुत कंटेस्टेंट्स के बीच में होते हैं और उसमें माँ बाप ना पड़े तो ही बेहतर है। आ, पर ये भी चीज़ मैं बिल्कुल समझ सकती हूँ कि <clears throat> माँ बाप को दुख होता है, उसके लिए मैं सॉरी हूँ, बट उनको नहीं इन्वॉल्व होना चाहिए uh, क्योंकि after all it's a journey of a contestant, it's a journey of an individual. वहाँ पे मम्मी पापा लोग ना इंक्लूड होके uh, मतलब अपने आप को इन्वॉल्व करे तो वो बेहतर होता है। बट अगर आपको जवाब चाहिए तो मैं बिल्कुल तैयार हूँ क्योंकि Sreejita De कभी झूठ नहीं बोलती और उसको पता होता है वो कब कहाँ क्या बोल रही है। वो इतना फुलफिलिंग और ब्यूटीफुल मोमेंट था कि मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। uh, इस बार बिग बॉस इतना ज़्यादा जेनरस है कि हम लोगों को ये मौका दिया कि पूरा घर, अपना जो जर्नी है वो घर वालों के साथ एक दिन हम बिता सके। तो सारे कंटेस्टेंट्स बहुत खुश थे अपने घर वाले जब आए, uh, पर माइकल जब आए, आए तो मैं स्पेशली बहुत ज़्यादा खुश थी क्योंकि मैं उनको बहुत ज़्यादा मिस कर रही थी और Uh, बाकी घर वाले भी उनको बहुत प्यार से ब्यूटीफुली वेलकम किया, जो बहुत सुंदर लगा मुझे, बहुत खूबसूरत लगा मुझे। और अर्चना और इनके कॉन्वर्सेशन तो माशाअल्लाह था। uh, और uh, उस एक दिन में मुझे लगता है कि मैंने बिग बॉस की पूरी जर्नी शायद जी लिया। नहीं, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि आ, वो आप अगर एक चीज़ के पीछे करोगे तो वो ज़्यादा दिन नहीं चल सकते क्योंकि व्यूअर्स, ऑडियंस बहुत जल्दी बोर भी हो जाते एक चीज़ देखते देखते। आ, तो इसीलिए जो चीज़ हुआ वो बहुत नेचुरल था, वो बहुत ऑर्गेनिक था मुझे लगता है, क्योंकि मैं घर के बाहर थी और मुझे चीज़ें देखने के लिए मिला और टीना कैसी कैसी बातें कर रही थी मेरे पीठ पीछे वो मुझे सुनने के लिए मिला था, जो शायद ऑडियंस अब तक भूल भी चुके हैं क्योंकि स्टार्ट ऑफ द गेम ये हुआ था। और उस टाइम पे मैंने कभी टीना के बारे में एक शब्द भी गलत नहीं बोला था, उसके बावजूद भी वो लड़की कॉन्स्टेंटली मेरे को, मुझे लेके क्रिप कर रही थी and it was very evident that she had a problem with me.
और जब मुझे मौका मिला तो डेफिनेटली आई कन्फ्रंट, क्योंकि मैं ऐसी नहीं हूँ कि मैं वो चुप बैठूँ और मैं सोचूँ कि हाँ उसने जो बोला बोला, ये गेम नहीं है। तो definitely I got a chance to confront her about what she told about me, what she spoke about me, और वो बहुत ही जेन्युइन था, नथिंग एट ऑल कि उसके अराउंड ही गेम प्लानिंग करना है और करना, करना चाहिए। बिकॉज uh, अगर ऐसा ही करती तो मैं किसी बढ़िया कंटेस्टेंट को अटैक करती, मैं tina datta को अटैक नहीं करती जहाँ से मुझे पता था कि कोई रिस्पॉन्स नहीं आएगा ज़्यादा टाइम तक, क्योंकि uh, उसके अंदर वो गट्स या वो uh, नहीं है, वो कहीं ना कहीं डर रही थी एक कोई भी प्रॉपर कन्फ्रंटेशन से। दोस्ती रखना पसंद करूँगी साजिद जी, अ, Shiv, Priyanka, Abdu for sure. MC Stan की भी कोई शो में मैं ज़रूर जाना पसंद करूँगी, वो बहुत बिजी है तो दोस्ती रखना शायद इतना पॉसिबल नहीं होगा, बट कोई शो में मैं ज़रूर जाऊँगी। और जिनको मैं बिल्कुल मिलना नहीं पसंद करूँगी वो, अ, जायज़ सी बात है टीना। शायद मैं जब निकली तो जितना भी नेगेटिव या गलत फीलिंग्स था एक दूसरे के, मेरे तरफ से एटलीस्ट, वो मैं उधर ही छोड़ के आई हूँ। पर फिर भी मुझे पता है certain things about mine and her friendship which was there before, तो इसकी वजह से मैं उससे बिल्कुल मिलना नहीं पसंद करूँगी। शालीन से भी दोस्ती रखना पसंद करूँगी।
Thank you so much.
Thank you.